नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, राजनीति में कब क्या हो जाए, कौन कब किसके साथ गठबंधन बना ले, कौन किसको डिच कर दे और कौन किसके साथ रहने के लिए राजनीति में जीने मरने की कस्में खाने लगे, ये कोई नहीं जाता, कोई नहीं जानता। सियासत असीमित संभावनाओं का खेल है और उसमें भी बिहार की सियासत, बिहार की राजनीति, जहां मुख्यमंत्री का पद तो फिक्स है कि यही रहेगा एक ही व्यक्ति के पास, जहां 19 साल से बना हुआ है, लेकिन गठबंधन कौन सा होगा, खेल कौन सा होगा, ये कोई नहीं जानता। सिवाय बिहार के मुख्यमंत्री के कोई नहीं जानता कि कब कौन सा खेल होगा। और अब INDIA गठबंधन के एक घटक दल के नेता से मिलने, जी हां आपने ठीक सुना, INDIA गठबंधन के एक नेता से मिलने nitish kumar के बेहद खास दूत, उनकी भूजा पार्टी के एक सदस्य पहुंच रहे हैं। राजनीतिक मंत्रणा हो रही है और उस मंत्रणा से कौन सा अमृत निकलना है ये वक्त ही बताएगा कि होने क्या जा रहा है। लेकिन ये मुलाकात अनायास नहीं है, इस मुलाकात के पीछे बड़ी राजनीति हो रही है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। INDIA गठबंधन, जैसा कि आप जानते हैं कि नरेंद्र मोदी और अमित शाह के नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के खिलाफ चुनाव लड़ा था। और जब INDIA गठबंधन नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाले गठबंधन के खिलाफ चुनाव लड़ा तो nitish kumar नरेंद्र मोदी के गठबंधन वाले नेतृत्व के साथ लड़े। वो INDIA गठबंधन के आर्किटेक्ट कहे जाते हैं, लेकिन ऐन मौके पर INDIA गठबंधन का साथ छोड़कर वो एनडीए के साथ चले गए थे। कह रहे थे मन नहीं लग रहा है, लेकिन अब किसका मन लग रहा है किसका नहीं मन लग रहा है ये मुझे नहीं पता, लेकिन INDIA गठबंधन के एक महत्वपूर्ण घटक के, जी हां, rahulgandhi और tejashwiyadav के साथ कदम ताल करने वाले, चुनावी रूप से भी कदम ताल करने वाले एक महत्वपूर्ण नेता से nitish kumar के दूत की मुलाकात, बेहद खास दूत की मुलाकात सबको चौंका रही है। जगह पटना है, बिहार की राजधानी। nitish kumar के दूत का नाम ashok chaudhary है और INDIA गठबंधन के तहत 3 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने वाले, हेलीकॉप्टर में tejashwiyadav के साथ मछली खाने वाले मुकेश सहनी के साथ ashok chaudhary की मुलाकात होती है। हेलीकॉप्टर में tejashwiyadav के साथ मछली खाने की तस्वीरें खूब वायरल हुई थी मुकेश सहनी की, और कहा गया ये दोस्ती लंबी चलेगी। अभी भी मुकेश सहनी कह रहे हैं कि tejashwiyadav को मुख्यमंत्री बनाने के लिए चुनाव लड़ेंगे। ये अलग बात है कि डीपी पर तिरंगा लग चुका है, तिरंगा अभियान के साथ जोड़कर इसे देखा जा रहा है। लेकिन ध्यान रखिए, भाजपा के लोग भले ही कुछ लोग अपनी डीपी पर हर घर तिरंगा अभियान के साथ जोड़ने टाइप का टी, वो डीपी लगा लें, जनता दल यूनाइटेड के किसी नेता ने नहीं लगाया है। उन्होंने अपनी डिस्टिंक्ट पहचान, अलग पहचान कायम रखी है। लेकिन मुकेश सहनी INDIA गठबंधन में होते हुए भी वो डीपी लगा रहे हैं।
तो क्या इसे माना जाए कि मुकेश सहनी INDIA गठबंधन को टाटा बाय बाय कहने वाले हैं? क्या वो nitish kumar के साथ आने वाले हैं? और क्या nitish kumar और भारतीय जनता पार्टी के साथ आने की बुनियाद तैयार करने के लिए सबसे पहले, आज से दो तीन दिन पहले उन्होंने अपनी डीपी चेंज की, सोशल मीडिया पर अपनी डीपी चेंज की और उसके बाद अब nitish kumar के बेहद खास दूत ashok chaudhary से मिल रहे हैं। क्या कारण है इसके पीछे? दरअसल बिहार विधान परिषद की एक दो सीटें खाली है, उपचुनाव होना है। रामबली चंद्रवंशी की सदस्यता चली गई, राजद के नेता, ठीक इसी तरह से राजद के ही विधान पार्षद रहे और जो nitish kumar को फूटी आंख नहीं सुहाते, सुनील सिंह, सुनील सिंह की भी सदस्यता चली गई और उन दोनों पर बाई इलेक्शन होना है। और जब दोनों पर बाई इलेक्शन यानी उपचुनाव होना है तो मुकेश सहनी के सामने एक ऑफर रखे जाने की बात आ रही है कि वो एनडीए गठबंधन के साथ हो ले, INDIA गठबंधन का साथ छोड़ दे, यानी जिस गठबंधन में वो अभी जमे हुए हैं उसमें जमे रहने की घोषणा भी कर रहे हैं, उसका साथ छोड़ने का उन पर दबाव बढ़ता जा रहा है और उनका साथ छोड़कर nitish kumar और भाजपा के गठबंधन के साथ आने की बात उनके हो रही है। उन्हें मंत्री भी बनाने की बात है कि विधान परिषद में लाकर उन्हें उपचुनाव के माध्यम से विधान परिषद में लाकर मंत्री बना दिया जाए और INDIA गठबंधन को टाटा बाय बाय कहकर एनडीए के साथ आ जाए। बिहार में तीन चार परसेंट आबादी बताई जाती है मल्लाह समुदाय की। जाति जनगणना भी हुई है, जाति जनगणना में आपने आंकड़े भी देखे हैं कि किस प्रकार से किस जाति की कितने प्रतिशत आबादी है। लेकिन ये वोट बड़ा ही एग्रेसिव वोट माना जाता है, जिसके साथ जाता है पूरे तन मन धन के साथ जाता है। एक तरफा पोलिंग होती है इस कम्युनिटी में और उस कम्युनिटी के सबसे बड़े नेता के तौर पर मुकेश सहनी स्थापित हो चुके हैं, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। अपने गठबंधन के पक्ष में उन्होंने वोट भी ट्रांसफर कराए। INDIA गठबंधन के पक्ष में चाहे तेजस्वी यादव हो या कांग्रेस, उसके पक्ष में पिछली बार जो वो ट्रांसफर उस स्तर पर नहीं करा पाए थे 2019 में, वो 2024 में उन्होंने करा के दिखाया। कई जगह नतीजों में बदला, कई जगह नतीजों में नहीं बदल पाया, नजदीकी मुकाबले तक पहुंच कर रह गया। और उनकी इस ताकत को इस लोकसभा चुनाव में भाजपा और nitish kumar दोनों ने परखा है, तभी उन्हें साथ लाने की कवायद हो रही है। सब जानते हैं कि पिछले दिनों nitish kumar के राज में ही उनके पिता की जान चली गई। कितनी विभत्स वारदात उनके पिता के साथ हुई, घर में घुसकर हुई। बजाय nitish kumar के गवर्नेंस मॉडल पर आक्रामक होने के, वो nitish kumar के साथ जाने की कवायद में लगे हुए हैं और इसी के तहत ashok chaudhary को लगाया गया है। nitish kumar की कैबिनेट में पहले भी मंत्री थे। पिछला विधानसभा चुनाव जब जनता दल यूनाइटेड और भाजपा के बीच सीटों का समझौता हुआ 2020 में, उसमें जनता दल यूनाइटेड को 122 सीटें मिली थी और भाजपा को 121 सीटें मिली थी। और 122 सीटों में से सात सीटें जेडीयू ने अपने कोटे से जीतन राम मांझी की पार्टी को दी। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने अपने 121 सीटों में से अपनी सीटें 11 सीटें कम कर मुकेश सहनी को लड़ने के लिए दी। चार विधायक भी जीते थे। और जो बेहद नजदीकी मुकाबला चिराग मॉडल की वजह से बन गया था, उसमें बहुत कम अंतर से nitish kumar की सरकार बन पाई थी। मुकेश सहनी के वोटों ने कई जगह निर्णायक भूमिका निभाई। और चूँकि अब प्रशांत किशोर का भी एक एंगल आ रहा है, वो अलग तरह से बिहार की विभीषिका और बिहार की गरीबी को आम जनता के बीच जाति, धर्म, संप्रदाय से अलग हटकर एक अलग नैरेटिव पर सेट करने की कोशिश में लगे हुए हैं। लालू, नीतीश, भाजपा तीनों को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। तो सवाल उठता है कि एक तरफ से प्रशांत किशोर के जन सुराज को लेकर अटैक हो रहा है, दूसरी तरफ से भारतीय जनता पार्टी का चिराग मॉडल कहीं नए स्वरूप में तो सामने नहीं आ रहा, तीसरी तरफ से तेजस्वी यादव जो अभी चुप दिख रहे हैं, आने वाले समय में क्या वो आक्रामक रूप से राजनीति करेंगे? इन संभावनाओं के बीच nitish kumar के लिए तिनका तिनका बूंद बूंद कर के साथ तालाब भरने की जो तैयारी होती है उसमें लगे हुए हैं कि जिसके पास भी छोटा सा वोट बैंक हो उन सबको अपने साथ जोड़ो। मुकेश सहनी के घर ashok chaudhary को भेजे जाने के पीछे बड़ी साफ रणनीति है, इसमें किसी को कोई शको शुबा नहीं होना चाहिए कि मुकेश सहनी को nitish kumar अपने पाले में चाहते हैं, चाहे वो अगला विधानसभा चुनाव INDIA के साथ मिलकर लड़े या एनडीए के साथ मिलकर लड़े। आज भले ही जैसे मुकेश सहनी कह रहे हैं कि वो INDIA के साथ है और nitish kumar कह रहे हैं कि वो एनडीए के साथ है, लेकिन आने वाले वक्त में दोनों क्या करेंगे ये आप सभी भली भांति जानते हैं। तो बिहार में सामाजिक समीकरणों की सियासत होती रही है। समीकरणों की सियासत में मुकेश सहनी भी सीटों को विनेबिलिटी में, जीत की संभावना में तब्दील होते देखना चाहते हैं और इसी माप तौल में वो लगे हैं कि क्या तेजस्वी यादव के साथ मिलकर लड़ा जाए। तो पिछली बार जो चार सीटें जीतने में कामयाबी मिली थी और उन चार में एक का देहांत हो गया, तीन को भाजपा ने अपने साथ मर्ज करा लिया, तो क्या वो संख्या चार से ऊपर पहुँच पाएगी या nitish kumar के साथ जाने पर वो संख्या चार से ऊपर पहुँच पाएगी? और इस नाप तौल की प्रक्रिया में चूँकि पिछले लोकसभा चुनाव में चार जून को जो नतीजा आया है, उस नतीजे में राष्ट्रीय जनता दल को तो चार सीटें मिल गई, कांग्रेस को तीन सीटें मिल गई, माले को दो सीटें मिल गई INDIA गठबंधन में, लेकिन मुकेश सहनी की पार्टी तीन सीटों पर लड़कर एक भी सीट हासिल नहीं कर पाई। गोपालगंज, मोतिहारी और झंझारपुर तीन सीटें लड़ी थी मुकेश सहनी की पार्टी ने, एक भी सीट उनकी पार्टी को मिली नहीं।
तो चुनाव लड़ने के लिए सीटें मिली, सांसद नहीं मिले। तेजस्वी यादव के साथ जाए, जाने पर उन्हें विधायक मिलेंगे या nitish kumar के साथ जाने पर विधायक मिलेंगे? विधानसभा में अपनी ताकत के सहारे मुकेश सहनी कैसे पहुंचेंगे? इस कवायद के तहत आज की तारीख में INDIA गठबंधन के नेता और वीआईपी पार्टी के सर्वे सर्वा माने जाने वाले मुकेश सहनी से यदि nitish kumar के दूत ashok chaudhary मिल रहे हैं तो मुलाकात कतई निजी नहीं हो सकती। ऊपर से जो भी दावे किए जाएं कि पुरानी यारी है, निजी दोस्ती है, मिलने गए थे, लेकिन उस निजी दोस्ती का सियासत में मतलब बहुत ज्यादा नहीं होता, क्योंकि निजी दोस्ती होती है तो अमूमन मुलाकात होती है, छठे छमासे मुलाकात नहीं होती है। दलीय प्रतिबद्धताओं को तोड़कर निजी दोस्ती करने वाले लोग, निजी दोस्ती रखने वाले लोग मिलते हैं और वो खबर मीडिया में लीक नहीं की जाती। किसी ने देख लिया तो बात अलग है, लेकिन ये खबर जब आई कि INDIA गठबंधन के घटक राहुल गांधी के और तेजस्वी यादव के साथ कदम ताल करते हुए लोकसभा चुनाव लड़ने वाले मुकेश सहनी अब nitish kumar के करीब जा रहे हैं, कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए, क्योंकि अति पिछड़ा वर्ग की राजनीति दरअसल बिहार में एक अलग तरीके से चलती है और उस राजनीति में आरक्षण बढ़ाने की राजनीति जो सामने आई, खासकर जाति जनगणना के बाद, और उस राजनीति में अति पिछड़ा वर्ग का जो आरक्षण बढ़ाया गया जिसे हाईकोर्ट ने रद्द कर दिया, तो उस बढ़े हुए आरक्षण के फैसले को पुनः पाने के लिए और उस राजनीति के लिए क्या nitish kumar मुकेश सहनी के लिए ज्यादा जरूरी है या तेजस्वी यादव के लिए ज्यादा जरूरी है? इसी नापतौल के बीच जनता दल यूनाइटेड ने अपनी तरफ से एक पासा फेंकने की कवायद की है और उस पासा फेंकने की कवायद में क्या वो मुकेश सहनी को ट्रैप कर पाएंगे? क्या मंत्री पद और लाल बत्ती की सुविधाएं उन्हें एनडीए की तरफ या nitish kumar की तरफ खींचकर वापस ला पाएंगे? ये तमाम सवाल महत्वपूर्ण हो जाते हैं और इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द चूंकि मुकेश सहनी की सियासत रही भी है कि कभी 2019 में देखें तो लोकसभा चुनाव किसके साथ, गैर भाजपा गठबंधन यानी INDIA गठबंधन का जो पूर्व का अवतार था महागठबंधन, उसके साथ। 2020 का विधानसभा चुनाव फिर भाजपा और nitish kumar के साथ। 2024 का लोकसभा चुनाव फिर तेजस्वी यादव और राहुल गांधी के साथ। तो इस बार भी इस फ्लिप फ्लॉप में एक दूसरी लाइन पर वापस आ जाए, कोई नहीं जानता कि आखिर होगा क्या। तो देखते रहिए मुकेश सहनी क्या करते हैं, लेकिन इस मुलाकात ने बिहार में राजनीतिक सरगर्मी तो बढ़ा ही दी है। आने वाले वक्त में पता चलेगा कि मुकेश सहनी का फाइनल डिसीजन क्या होता है, उस पर हमारी नजर बनी रहेगी और पल पल की अपडेट से आपको रूबरू कराते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।